दोस्तों आज का जो वीडियो है वो वीडियो है stop loss के ऊपर। stop loss एक इतनी बड़ी प्रॉब्लम है एक बिगिनर के लिए या एक प्रो लेवल ट्रेडर के लिए भी, क्योंकि stop loss एक वो कहानी है जो लोग समझते नहीं है। किसी भी लेवल पर एंट्री लेने के बाद उनको ये नहीं मालूम होता है कि मेरा stop loss क्या होना चाहिए। जहां भी वो stop loss लगाते हैं, बड़े लोगों ने उसको असल हंटिंग करके उनका stop loss हिट करवा के मार्केट उसी दिशा में मूव करवा लेते हैं। इस वीडियो में हम लोग ओनली एंड ओनली ये जानने वाले हैं कि रियल stop loss कहाँ पर होता है, जहाँ पर स्टॉप लॉसेस हंटिंग का जो होने वाला है सिस्टम वो होता है जो मार्केट में, वो हम समझने वाले हैं कि असल हंटिंग कहाँ पर होता है, ताकि हम लोग थोड़ा सेफ रहें और स्टॉप लॉसेस को सही तरीके से हम लोग मार्केट में पुट करें। सबसे पहली बात आप सभी को बता दूं, stop loss का मतलब होता है लॉस को कम रखना। stop loss का ये मतलब नहीं होता है स्टॉप मतलब लॉस को ना लेना, लॉस को बंद कर देना, लॉस को बिल्कुल भी जीरो लेना, इसका ये मतलब नहीं होता। stop loss का मतलब होता है आपके लॉस को कम करना, ज़्यादा बड़ा लॉस ना होना, बल्कि छोटे लॉस में आपका कैपिटल को सेफ तरीके से बचाना। यदि आपने गलत ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया है तो भी आपका stop loss ही एक ऐसा तरीका है जहां पर आपका लॉस कम करवाएगा, ना कि पूरे कैपिटल को साफ करवाएगा। तो इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा। एंड आपको एक और चीज़ बताता हूँ, यदि आप लोग बिना स्टॉप लॉसेस के कोई भी ट्रेड करते हो तो आज से ये चीज़ करना बंद करना एंड स्टॉप लॉसेस ज़रूर लगाना, ठीक है। क्योंकि stop loss एक वो तरीका है, वन सेकेंड मैं आप सभी को बताता हूँ कि आपको पूरे कैपिटल को जीरो करने से बचा देता है। यदि आपने गलत ट्रेड भी एग्जीक्यूट कर दिया है तो वहाँ पर आपको वो पूरी तरीके से सेफ रखता है, कम लॉस में मार्केट से बाहर निकाल देता है आपको। चलिए ये बातें आपने समझ लिया। मैं 2, 4, 5 दिनों का मैं आपको डाटा बताऊंगा, वहां से हम लोग चेक करेंगे, मतलब कैंडल्स बताऊंगा जहां पर स्टॉप लॉसेस लगते हैं बायर एंड सेलर के। तो उस चीज़ को आप लोग समझोगे तो फिर आपको stop loss का फंडा जो है वो समझ में आ जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा पीछे चलते हैं एंड पीछे जाके हम लोग देखेंगे कि कहाँ पर से हम लोग स्टार्ट करें एंड एंड तक हम लोग चलेंगे। चलिए ठीक है, मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, इस कैंडल से यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। अब देखिए कि किस तरीके से मार्केट ने यहाँ से नीचे की तरफ गिरा, ठीक है। आपको स्टॉप लॉसेस जो एसएल हंटिंग होता है वो प्रॉपर आपका सपोर्ट रेजिस्टेंस का जो जोन होता है, जोन, एक सपोर्ट रेजिस्टेंस हम लोग ड्रॉ करते हैं ओनली एक लाइन से। दूसरा होता है कि एक जोन कि जहाँ पर विक भी बनता है, बोले तो शैडो जो आप लोग देखते हो, ये कैंडल के ऊपर जो विक्स दिख रहा है आपको, इसके नीचे जो विक्स दिख रहा है आपको, इसकी बात कर रहा हूँ मैं। तो इस कैंडल का जो शैडो भी बन रहा है एंड बॉडी दोनों को करके इस तरीके से एक हॉरिजॉन्टल लाइन को रेक्टेंगल लाइन में कन्वर्ट करके पूरा जोन क्रिएट करते हैं। तो मार्केट ने क्या किया, इस लेवल पर क्या है, यहाँ से मार्केट ने कंसोलिडेट करके डायरेक्ट मार्केट ने कल होकर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हुआ, नीचे की तरफ सेलिंग आया, बहुत बढ़िया।
ये सेलर हैं, इनका स्टॉप लॉसेस कहाँ पे लगा होगा? इनका स्टॉप लॉसेस आप कह रहे हो यहाँ पर लगा होगा, जी नहीं, इसका स्टॉप लॉसेस गैप पर लगा होता है, इस कैंडल्स पे लगे होते हैं, यहाँ पर लगे होते हैं। किस तरीके से मैं आपको सब कुछ समझाऊंगा ताकि आपको stop loss का फंडा पूरा समझ में आ जाए। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, यकीन मानिए यदि आपको इस वीडियो में नॉलेज ना मिला तो चैनल को अनसब्सक्राइब करके वीडियो को अनलाइक करके जा सकते हैं। और वीडियो में थोड़ा भी आपको ऐसा लगा कि यहाँ पर आपको प्रॉफिट मिला है, मतलब नॉलेज मिला है, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना है, हो सके तो भाई बंधु से भी करवाना है। यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ फॉल होता चला गया, मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हुआ, यहाँ से नीचे चला गया। जिन लोगों ने यहाँ पे सेल किया होगा उनका स्टॉप लॉसेस इस गैप के आसपास रहा होगा या इस टॉप पे रहा होगा। कैसे, मैं आगे जब चलता जाऊंगा तो आपको समझ में आता जाएगा। फिर क्या किया मार्केट ने, यहाँ पर बॉटम बनाने का ट्राई किया और इस लेवल से क्या किया, यहाँ से बाइंग इसमें आने लग गया, मतलब बायर का stop loss इस लेवल पर है, ठीक है, बायर का stop loss इस लेवल पर है। यहाँ पर किस तरीके से आप समझोगे, यहाँ पर मैं इस तरीके से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, इस तरीके से हॉरिजॉन्टल लाइन, इस तरीके से दोनों विक्स का, ये बायर का है। समझने की जरा कोशिश कीजिएगा, जब मैं पीछे चलूँगा मार्केट यहाँ पर आएगा तो आपको दिखाएगा ये सब कुछ कि किस तरीके से यहाँ पर बाइंग हुआ था। तो दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर बाइंग हुआ। जब ये बाइंग हुआ तो इन सभी का स्टॉप लॉसेस कहाँ पे है, इस लेवल पर है, इन सभी का स्टॉप लॉसेस यहाँ पर है। हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर बाय करेंगे, हमारा stop loss यहाँ पर लगाएंगे। This is a very bad system. आपको यहाँ पर लगाना पड़ेगा क्योंकि सभी का स्टॉप लॉसेस यहाँ पर है, नहीं तो आपको इस लेवल पर जब stop loss लगाओगे ना, ये तुरंत किसी भी कैंडल में हिट हो जाएगा। मतलब ये बायर का जोन है, आपका stop loss इस लेवल पर होना चाहिए। यहाँ पर थोड़ा सा नीचे ऊपर थोड़ा कर सकते हो आप लोग, थोड़ा बफर में लगा सकते हो स्टॉप लॉसेस। तो यहाँ पर स्टॉप लॉसेस है। मार्केट इस तरीके से क्लोज किया, कल होकर गैप अप ओपनिंग हुआ और इस लेवल पर भी काफ़ी लोगों का स्टॉप लॉसेस है, काफ़ी लोगों का स्टॉप लॉसेस इस लेवल पर है। ऐसा किस लिए होता है, क्योंकि गैप होता है, हमको सिर्फ ये गैप दिख रहा है, लेकिन नहीं, मार्केट की सेलिंग कहाँ से हुई है भाई, इसके बाद मार्केट की सेलिंग इस लेवल से हुई है, मतलब यहाँ से सेलिंग हुई है मार्केट की। तो हम लोग क्या करेंगे, एक तो सबसे पहले एक छोटा सा हम लोग यहाँ पर लाइन इस तरीके से मार देते हैं, इस तरीके से, और ये रहा, ये पूरा जो जोन है ना भाई, ये पूरा जोन रिवर्स, मतलब यहाँ से सेलिंग होने की पॉसिबिलिटी हाई चांस है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर से सेलिंग हुआ है, इन सभी का स्टॉप लॉसेस यहाँ पर है। मार्केट इस लेवल पर पहुंचेगा, वापस सेल किया जाएगा। किस तरीके से, अब देखो मार्केट गैप अप ओपनिंग हुआ, इस लेवल को टच किया, इस लेवल को टच किया, सेलिंग हुआ, ये अगेन ऊपर गया, सेलिंग बनाने लग गया, फिर नीचे क्लोज किया, फिर ऊपर चला गया। यहाँ पर स्टॉप लॉसेज इन लोगों का लगा हुआ है प्रीमियम डीके की वजह से। देखो ऑप्शन सेलर की नज़रों से हमें मार्केट को देखना होता है, समझते रहना, समझ में आते रहे तो वीडियो को लाइक करते रहना, ठीक है ना। मैं बता रहा हूँ, जैसे ये अगेन यहाँ पर पहुंचा तो ये कौन सा एरिया है, ये सेलर का एरिया है। और जब सेलर के एरिया में मार्केट जाएगा तो सेलर क्या करेंगे, अगेन इसको सेल करेंगे। समझ गए किस तरीके से, क्योंकि इसने जो प्रॉफिट किया है ना भाई, यहाँ पे जाने के बाद अभी भी ये प्रॉफिट में है। अगर किसी प्रीमियम को इसने 100 में बाय किया होगा तो ये प्रीमियम यहाँ पर इसको अभी भी कॉस्ट टू कॉस्ट जाने के बावजूद भी इसको 30 रुपये का यहाँ पर प्रॉफिट दे रहा होगा, डीके मिल रहा होगा। यहाँ पे 70 के रेट पे चल रहे होंगे, यहाँ पर बहुत अच्छा प्रॉफिट चल गया होगा, लेकिन ऊपर जाने मान लो यहाँ पर 30 के रेट पर आ गया होगा, 70 रुपीज़ का इसको प्रॉफिट है। किस तरीके से समझ रहे हो ना, ऑप्शन सेलर की नज़रों से देखना है। ऑप्शन सेलर 100 में बाय करता है ना तो उसको ये जीरो करता है, तो इसको सारे प्रॉफिट मिल जाते हैं। ये प्रीमियम को खरीदता है, ये पूरा प्रीमियम 100 रुपये को ये खरीद रहा है, इसको 100 रुपये पूरा का पूरा चाहिए, मार्केट को जीरो करवाएगा। तो इस लेवल पर मान लो 30 रुपये पर आ गया है तो इसको 70 रुपीज़ का प्रॉफिट। लेकिन जब मार्केट इस तरीके से बढ़ा ना तो यहाँ पर अगेन ये जाने के बाद यहाँ पे अगेन ये 70 रुपीज़ का हो गया। अब ये 30 रुपीज़ का इसका प्रीमियम डीके का प्रॉफिट हो रहा है। समझते रहना, वंस अगेन इस वीडियो को रिपीट करके देखना अगर समझ में ना आए। यहाँ पर जाने के बाद मार्केट ने क्या किया, कल होके मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हुआ, फ्लैट ओपनिंग हुआ, फिर यहाँ से सेलिंग आ गया। आप समझते रहो इस लेवल पर सेलर है भाई, और सेलर कब डरेगा, जब तक बायर अपने अक्यूमुलेट नहीं होगा, जब तक बायर हायर हाई नहीं बनाएगा सेलर नहीं डरने वाला है। ठीक है, ये चीज़ आपने समझा। अब क्या किया कि मार्केट इस तरीके से ऊपर की तरफ गया है, इस तरीके से ऊपर चला। अब मार्केट कैसा बन रहा है, एक हायर हाई बनने का ट्राई कर रहा है। ये नीचे आया, ये सेलर इस लेवल पर एक्टिव हो गए, इस लेवल पर एक्टिव हो गए, मार्केट नीचे की तरफ आया। मतलब यहाँ इन सभी का स्टॉप लॉसेस लगे हैं। जब मार्केट इस लेवल से निकलेगा आपको एक मोमेंट दिखाई देगा मार्केट में। ध्यान से समझते रहना, मार्केट में एक मोमेंट दिखाई देता है जब स्टॉप लॉसेस हंटिंग होता है, एसएल हंटिंग आपने सुना होगा। तो जब मार्केट इस लेवल पर टच किया अगेन, यहाँ से ये बायर जो था, जो ये इस तरीके से जोन क्रिएट करते हुए जा रहा है, तो ये बायर क्या किया, यहाँ से इसको बाइंग किया। अब इनका स्टॉप लॉसेस ये है, ये बायर बिल्कुल डरा हुआ नहीं है, बिल्कुल एकदम कंफर्म है, एकदम ये रेडी है कि चलो इसको डर की जरूरत नहीं है। यहाँ पर फिबोनाची यूज़ करके मैं और अच्छे तरीके से समझा सकता था, बट सब कुछ होच-पोच हो जाएगा, ओनली स्टॉप लॉसेस के बारे में बताता हूँ। तो यहाँ पर स्टॉप लॉसेज है। अब जब मार्केट ऐसा एक लाइन ड्रॉ कर रहा है अपने आप को, तो अब ये स्टॉप लॉसेज इन लोगों का इस लेवल पर आ जाएगा। तो यहाँ ध्यान रखिएगा। अब मैं क्या करता हूँ, ये स्टॉप लॉसेज को यहाँ पर मैं शिफ्ट करता हूँ, यहाँ पर स्टॉप लॉसेज आ गए इन लोगों का स्टॉप लॉसेज यहाँ पर आ चुके हैं। अब ये भी स्टॉप लॉसेज एरिया बन गया। देखते रहना, ध्यान से समझते रहना, जब इस लेवल पर आएगा किस तरीके से बायर अपने आप को ध्यान रखेगा। अब आपको क्या देखने को मिला, देखो समझो कि यहाँ से सेलिंग था, ये सेलिंग आ गया। जब मार्केट ने अगेन इस लेवल पर आया भाई, इस तरीके से यहाँ पर बायर लेके गया, यहाँ पे रुका भाई, अक्यूमुलेट हुआ, बायर ने फिर अगेन ले गया, इस लेवल पर भी यहाँ पे देखो इस तरीके से सेलर बैठा है, इसको नीचे किया। अब बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, जब मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ गया है, इसको रीटेस्ट किया और फिर एक आपको एक मोमेंट दिखाई दिया। लेकिन एक बात आपको समझना पड़ेगा, जब मार्केट एंडिंग पर होता है, क्लोजिंग पर होता है, तो वहाँ पर मार्केट ठंडा पड़ चुका होता है और वहाँ पर बहुत सारे लोग क्या होते हैं, ऑफ हो चुके होते हैं, वो इतना एक्टिव नहीं होते हैं, क्योंकि मार्केट में मूवमेंट फिर लास्ट मतलब 3 बजे के बाद होने वाला है नहीं सिंपली। तो फिर क्या हुआ कि ये यहाँ से रिटेस्ट किया और यहीं पर जाके क्लोज कर गया, मतलब इसी लेवल के आसपास, ठीक है, इस लेवल के आसपास। अब यहाँ पे जिनका स्टॉप लॉसेस था, मार्केट गैप अप ओपनिंग हुआ, सभी का स्टॉप लॉसेस हिट हुए और मार्केट इस तरीके से ऊपर की तरफ चला गया। ठीक है, ये चीज़ आपने समझ गया ना किस तरीके से स्टॉप लॉसेस हिट हुए और मार्केट ऊपर की तरफ चला गया। लेकिन वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट, एक और चीज़ समझना पड़ेगा कि मार्केट में जो सेलिंग आ रहे हैं, चलो आपको दिखाता हूँ। मार्केट में जो सेलिंग आ रहे हैं आपको समझना पड़ेगा, यहाँ से मार्केट ब्रेकडाउन किया था, ऊपर चला गया, एक प्राइस नेगेटिव बनाते गया, ऊपर गया, प्राइस नेगेटिव बनाया। अब यहाँ से ये बायर का जोन बन रहा है, ठीक है। अब क्या किया कि इस लेवल पे कहीं ना कहीं स्टॉप लॉसेज होंगे, समझ रहे हो ना, इस लेवल पर स्टॉप लॉसेज होंगे। तो मैं क्या करूँगा, आपको यहाँ देखो इस लेवल पर क्या करूँगा मैं, इसको इस लेवल पर मैं करने वाला हूँ ऐसा एक अगेन यहाँ पर ऐसा लाइन ड्रॉ करूँगा। ये लाइन ड्रॉ किया, ऐसा ये लाइन ड्रॉ किया, ठीक है, इस लेवल पर। तो यहाँ पर क्या समझ में आ रहा है कि जब भी मार्केट इस लेवल पर आएगा यहाँ से सेलिंग दिखाई देगा। वाई? जस्ट because कि यहाँ पर स्टॉप लॉसेज लगे हुए हैं सेलर का। तो मार्केट अगेन देखो यहाँ से गया, इसको रिटेस्ट किया, मार्केट ने एक स्पाइक यहाँ तक दिया, इन लोगों का स्टॉप लॉसेज हिट हुए, मार्केट इस लेवल तक पहुँच गया, समझते रहना। तो हमें क्या समझ में आ रहा है कि स्टॉप लॉसेज हमें स्विंग पर रखना चाहिए, स्टॉप लॉसेज हमें स्विंग पर रखना चाहिए। जो भी स्विंग्स होते हैं इस तरीके से, तो हमारा स्टॉप लॉसेज यहाँ पर होना चाहिए। टॉप से ऐसा स्विंग बन रहा है, हमारा स्टॉप लॉसेज यहाँ पर होना चाहिए। यदि आप कहीं भी बीच में स्टॉप लॉसेज लगा रहे हो, आपका stop loss हिट होने का हाई पॉसिबिलिटी है, समझ रहे हो, आपका stop loss हिट होने का हाई पॉसिबिलिटी है यदि आप लोग कहीं बीच में stop loss लगा रहे हो। अब मैं बताता हूँ आपको, जिस बंदे का स्टॉप लॉसेज यहाँ पे लगा हुआ है बायर का, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से बाइंग हुआ है, ठीक है। जब यहाँ पर आएगा अगेन बायर एक्टिव होंगे। लेकिन अगर इस तरीके से बाय कर रहे हो, आप बीच में कहीं इस तरीके से स्टॉप लॉसेज लगा रहे हो, तो स्टॉप लॉसेज हिट होने का आपका हाई पॉसिबिलिटी है, ठीक है। अब ये जो बायर है इसका स्टॉप लॉसेज यहाँ पर है, इसको कोई डर की चिंता की बिल्कुल विषय नहीं है, ये अच्छा प्रॉफिट ले रहा है, ये अच्छा प्रॉफिट, यहाँ भी अच्छा प्रॉफिट, ये ऊपर चला गया, इसको प्रॉफिट हो रहा है, टाइम डीके का फुल प्रॉफिट इसको मिल रहा है। ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी, तो समझ में आ रहा है ना, तो आप वीडियो को लाइक करते जाइएगा, ठीक है ना। अब देखो ये जो हमारा ये लाइन है, ये प्रॉपर क्या कर रहा है, ये अपने आप को सस्टेन करने का ट्राई कर रहा है। यहाँ पर ये पूरा बायर जो है ना, अब इसको एरिया बनाना पड़ेगा। यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक सिंगल करता हूँ एंड मैं इसको क्या करता हूँ, क्लोन करता हूँ, ताकि आपको पूरा का पूरा इस तरीके से आप कवर कर पाओगे इसको, ठीक है ना। पूरा लेना पड़ेगा आपको इस तरीके से, तो समझ में आएगा, ठीक है। अब देखो ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं, एक एक चीज़ मैं स्टॉप लॉसेस के बारे में बता रहा हूँ। मार्केट इसी स्टॉप लॉसेस पे चलता है, जिसका हिट होगा stop loss मार्केट उसको उधर मूव करेगा। हमेशा लाइव में भी मैं बताते रहता हूँ, 9:15 से लेकर 3 बजे तक मैं लाइव रहता हूँ, वहाँ भी बताता हूँ जब भी मार्केट मूव करेगा तो कहीं ना कहीं एसएल हिट होने के बाद ही मार्केट मूव करेगा, तो ठीक है। अब यहाँ देखो, जब ये क्या किया, इस लेवल पर टच किया, यहाँ से ये सेलर जो थे एक्टिव हुए, ये सेलर इसको नीचे सेल किए, यहाँ पर बायर बैठे हैं इस लेवल पर, तो बायर इसको अगेन, क्योंकि ये बायर यहाँ पर बैठ गए थे, यहाँ पे इसको ऊपर लेके चले गए, सेलर जो एक्टिव थे भाई इसको नीचे वापस सेल किया। अब ये बायर का जोन है, ये बायर अगेन इसको बाय करते चला गया। अब समझते जाओ कि ये स्टॉप लॉसेस यहाँ पर है, इसका स्टॉप लॉसेस यहाँ बन रहा है, अब सेलर का स्टॉप लॉसेस यहाँ है। जब मार्केट इससे मूव करेगा ना, तो मार्केट में बहुत अच्छा मूव आने वाला है अप साइड में। अब मैं आपको बता रहा हूँ, आगे हम लोग चेक कर लेंगे, अच्छे तरीके से समझेंगे। ये अगेन नीचे की तरफ आया, यहाँ पर बायर जोन बनाया, मार्केट इसी यहीं पर क्लोज किया, मार्केट गैप अप ओपनिंग हुआ, हुआ, गैप अप ओपनिंग हुआ तो ये सारे लेवल फिर इसका सपोर्ट क्रिएट करेगा, ये वाला सपोर्ट क्रिएट करेगा। यहाँ पे स्टॉप लॉसेस लगे हुए हैं, किस तरीके से जो सेल किया था यहाँ स्टॉप लॉसेस लगे हुए हैं, ये स्टॉप लॉसेस लगा हुआ है, ये स्टॉप लॉसेस लगा हुआ है, समझ रहे हो ना। तो ये स्टॉप लॉसेस जो रिसेंट का स्टॉप लॉसेस है वो ये है, जो जिन्होंने यहाँ सेल करके छोड़ा होगा तो उनका स्टॉप लॉसेस ये है। तो यहाँ क्या करेगा बंदा, यहाँ क्या करेगा, जब मार्केट यहाँ से ओपनिंग होगा तो इसको सबसे पहले इसका जो stop loss हिट हुआ है तो इसको सपोर्ट बनाने का ट्राई करेगा। चलो मैं यहाँ पर एक सपोर्ट क्रिएट करता हूँ, ठीक है। इस तरीके से मैंने यहाँ पे सपोर्ट क्रिएट किया। अब क्या किया बंदे ने, देखो समझते रहना, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। जब मार्केट गैप अप ओपनिंग हुआ तो ये कैंडल इसका stop loss हिट करके तुरंत ये सभी का stop loss हिट करके मार्केट एक दो कैंडल अच्छे तरीके से मूव किया। 30 मिनट मतलब 15-15 मिनट का ये कैंडल है। लेकिन ये सेलर जो थे ना टॉप साइड में, ये इसको ऊपर जाने की इसकी हिम्मत नहीं कि ये यहाँ से ऊपर निकाल दे। फिर इसने अगेन यहाँ से सेल किया। अब समझो जरा, जब सेल किया तो ये जो यहाँ पर बायर इस लेवल पर आए थे वो अगेन यहाँ पर एक्टिव होंगे इस लेवल पर, लेकिन सेलर ज़्यादा है, सेलर हावी है, सेलर इस मार्केट में जीतने का ट्राई कर रहा है, तो सेलर अगेन ये नीचे ला रहा है। अब फिर समझ लो ये स्टॉप लॉसेस हिट नहीं हुए अभी लोगों की, तो यहाँ एक नया स्टॉप लॉसेस बायर का बन गया। मतलब कि जो ट्रेलिंग का सिस्टम बोलते हैं ना, वो इसी को बोलते हैं। जिन्होंने यहाँ पे बाय करके चल रहे हैं ना इस लेवल पर, तो इनका स्टॉप लॉसेस इस लेवल पर आते चला जा रहा है। जब इस लेवल से मार्केट गिरेगा ना तो बहुत अच्छे तरीके से मूव भी दे सकता है, ठीक है। अब समझते रहना, लॉजिक को समझते रहना, कैंडल्स को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बायर का स्टॉप लॉसेस कहाँ आ गया, यहाँ पर बायर का मतलब जो पुट बेचते हैं, जो पुट को सेल करते हैं, उनका स्टॉप लॉसेस यहाँ पर है। यहाँ पर कॉल बेचने वाले हैं, यहाँ पर पुट बेचने वाले हैं। अब जितना नैरो होता चला जाएगा मार्केट में मूव होने की पॉसिबिलिटी उतनी बढ़ती चली जाएगी, ये चीज़ें आपको समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे सेलर है, मार्केट ने इस तरीके से यहाँ पर बायर अपने आप को एक्टिव करने लग गए, बायर अपने आप को रोकने लग गए, मार्केट फिर से गैप अप ओपनिंग होता है और इसी लेवल पर पूरे दिन कंसोलिडेट करता है, पूरे दिन यहाँ पे कंसोलिडेट करता है। इसका मतलब समझ गए ना कि अब यहाँ से सेलर जो इसको नीचे गिराने वाले थे वो इसको नीचे नहीं गिराए और इसको हाई लेवल पर सस्टेन करने का ट्राई किए, इस लेवल पर सस्टेन करने का ट्राई किए। तो ऐसा जब बनता है ना, इसको बोलते हैं असेंडिंग ट्रायंगल टाइप का बनता है, ठीक है। बट ये क्या है, एक सही तरीके से असेंडिंग ट्रायंगल नहीं है, ठीक है, तो इसको हम लोग उतना कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है ना। अब बात आती है कि जब ये हाई लेवल पर क्लोज करने लग गया तो यहाँ से क्या होगा, जब मार्केट फ्लैट ओपनिंग होता तो एक पावरफुल मूव दिखता अपसाइड के लिए, लेकिन ठीक है हमें दिखेगा मूव, अभी हम लोग देखने वाले हैं। चलिए हम लोग आते हैं अगेन नेक्स्ट डे पर। नेक्स्ट डे क्या हुआ मार्केट ने, देखो एक एक चीज़ समझो, यहीं पर आपको सब कुछ समझ में आएगा कि ये लेवल पर बहुत ज़्यादा स्टॉप लॉसेस लगा हुआ है, इस लेवल पर बहुत ज़्यादा स्टॉप लॉसेस लगे हुए हैं, इस लेवल पर स्टॉप लॉसेस लगे हुए हैं, लेकिन मार्केट ने डायरेक्ट गैप अप ओपनिंग देता है और हमारा जो डे ट्रेडर है, इंट्रा डे ट्रेडर है, उसका एंट्री को ख़त्म कर देता है। जब उसकी एंट्री को ख़त्म कर देता है तो हम लोग नई अपॉर्चुनिटी का वेट करते हैं कि चलो अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो हम लोग बाय और सेल करेंगे, नए स्टॉप लॉसेस को हम लोग फाइंड करेंगे। अब देखो क्या हुआ कि यहाँ पे जो स्टॉप लॉसेस था मार्केट ने गैप अप ओपनिंग किया और एक प्राइस नेगेटिव बना के इसको रीटेस्ट करने आ गया इस लेवल को, और इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल ही नहीं सकता है भाई। जब यहाँ पर आया अगेन यहाँ पर बायर एक्टिव हुए और इसको इस तरीके से ऊपर ले जाके मार्केट को क्लोज किए, समझ गए, यहाँ पे ले जाके क्लोज किए। अब जो बायर का स्टॉप लॉसेज है, देखो लॉजिक समझते रहना भाई, आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करवा रहा हूँ मैं इस वीडियो में, तो इसको रिपीट से रिपीट देखना ताकि और अच्छे तरीके से आपको समझ में आए। यही तरीका है मार्केट में अपने आप को रोकने का, मार्केट का स्टॉप लॉसेस देखने का, कहाँ पर सेलर बैठा हुआ है, कहाँ पर किस तरीके से मूवमेंट करता है, पुट राइटर किधर बैठे हैं, सेल राइटर किधर बैठे हैं, और मार्केट किधर मूव करने वाला है, stop loss किसका हिट होने वाला है, सबसे बड़ी बात। तो यही स्टॉप लॉसेस की वीडियो है, इसमें समझ में आपको आ जाएगा लॉजिकल स्टॉप लॉसेस कहाँ पर होते हैं। तो यहाँ पर देखो ये मार्केट इस तरीके से मूव किया, नेक्स्ट डे मार्केट ने फ्लैट ओपनिंग करके नीचे मूव किया, यहाँ पर बायर थे, बायर ने फिर बाय किया, लेकिन क्या किया, ये सेलर यहाँ पर एक्टिव हो रहे हैं, इसको अगेन सेल करके ये जो बायर का जोन था यहाँ पर इसको लेके आ गया। बहुत समझना इसको। जब यहाँ पे टच किया और ये भी नंबर है, यहाँ से ब्रेकआउट किया था और इसको भी टच किया, तो यहाँ से अगेन एक ज़बरदस्त बाइंग आ गया, क्योंकि ये बायर का लेवल है, समझ रहे हो ना, बायर का लेवल। इसको मैं थोड़ा सा और इस तरीके से कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आएगा। ये पूरा बायर का लेवल है भाई, जब इसको टच करेगा तो क्या होगा, बाइंग होगा। और यहाँ पर एक हाई लेवल पे रुका हुआ है तो बायर यहाँ पर अग्रेसिव एंट्री लिए और ये मार्केट बहुत ही पावरफुल तरीके से यहाँ से मूव किया। कितना पॉइंट मूव किया, 461 पॉइंट करीबन 1% की बैंक निफ्टी ने मूव किया। तो ये कितने अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है। सारे स्टॉप लॉसेज अब कहाँ पे आ गए, सारे स्टॉप लॉसेज यहाँ पे शिफ्ट हो गए, ठीक है। स्टॉप लॉसेज हर स्विंग पर होता है, जो यू टर्न ले रखा है ना वहाँ पे स्टॉप लॉसेज आते चले जाएंगे। स्टॉप लॉसेज यहाँ पे लगे हैं, जब मार्केट इस तरीके से रुकेगा, यहाँ पे रुकने लग जाएगा, तो एक बड़ी कैंडल दिखी, फिर यहाँ सस्टेन नहीं किया, ये ब्रेकडाउन फेल हो गया। इस तरीके से ये सारे स्टॉप लॉसेज एरिया हैं, यहाँ पर इस तरीके से ये बायर का स्टॉप लॉसेज आते चले जाएंगे इस तरीके से। जब कोई भी कंडीशन में इसको ब्रेक करेगा तो बहुत अच्छा मूव देता है। चलो मैं आगे चलते जाता हूँ ताकि और अच्छे तरीके से आपको समझ में आते रहे, ठीक है। इस तरीके से मैं आप इसको मैं और करते रहता हूँ आगे। ये एक पूरा जोन अब आ चुका है, चलो बहुत अच्छी चीज़ है। तो फिर यहाँ पे क्या हो रहा है आप समझते रहो, समझते रहो। इसको मैं ज़्यादा लंबा चौड़ा कर देता हूँ ताकि पूरे अच्छे तरीके से पूरा जोन के बारे में आपको मालूम पड़े, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, डे में बैठते हैं ना तो बहुत सारे लॉस करवा लेते हैं। अब मार्केट ये ट्रेडेबल एरिया नहीं है, यहाँ पर हम लोग कन्फ्यूज हैं क्या ट्रेड करने वाले हैं। यहाँ देखो मार्केट पूरा साइडवेज था, इस लेवल को टच किया, मार्केट ने ब्रेक डाउन कर दिया। ये बायर का जो सिस्टम था, बायर की जो औकात थी, बायर ने जो मोशन क्रिएट करके चल रहा था, उस मोशन को सेलर ने ब्रेक कर दिया। अब यहाँ पे समझने वाली बात है, जब ब्रेक किया है तो मार्केट में क्या होने वाला है वो देखो। मार्केट क्या क्या इस तरीके से यहाँ पर अपने आप को रोकने का ट्राई कर रहा है। अब ये सेलर का जो बायर का जो मोशन चल रहा था उसको ब्रेक करके और मार्केट इस तरीके से भाई साइडवे चल रहा है। इस तरीके से जो मार्केट साइडवे चल रहा है। अब स्टॉप लॉसेस देखो, आपको खुद समझ में आएगा, जब इस तरीके से stop loss ये ब्रेक हुआ है तो मार्केट कितने अच्छे तरीके से यहाँ से फॉल हुआ है। देखो इस यहाँ से यहाँ तक फॉल हुआ, कितना है 985 पॉइंट, करीबन 1000 पॉइंट का मार्केट की गिरावट दिखी है। क्यों? क्योंकि एक तो सिंपली यहाँ से बड़ी फॉल दिखी और जब ये जो मोशन को ब्रेक किया तो एक और पावरफुल ब्रेकडाउन दिया। कितना बड़ा ये यहाँ पे देखो, यहाँ से लेकर यहाँ पे था ग्रीन कैंडल और इस तरीके से गिरना, 500 पॉइंट का गैप डाउन ओपनिंग हुआ। आपने देखा होगा 500 पॉइंट का गैप डाउन ओपनिंग हुआ था। क्यों? क्योंकि ये सारे लेवल पर जो स्टॉप लॉसेस थे भाई, इसका मोशन जो ब्रेक हो रहा है, इस मोशन ब्रेक का एक सबसे बड़ा जो उदाहरण था वो एक बड़ा कैंडल ये था। ये जो बड़ा कैंडल आपको दिख रहा है ना, ये सबसे बड़ा उदाहरण था कि कल मार्केट में एक ज़बरदस्त गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है। और ये चीज़ें हमने इस दिन में 16 नवंबर के डेट में हम लोगों ने लाइव में भी हम लोगों ने बात किया था। तो मार्केट उसी तरीके से आया। फिर अगेन स्टॉप लॉसेस कहाँ पर लगे हो भाई? स्टॉप लॉसेस प्रॉपर इस एरिया पर है भाई, प्रॉपर स्टॉप लॉसेस इस एरिया पे है। जब मार्केट इस एरिया से जब ऊपर की तरफ निकलेगा ना तो देखना एक अच्छा आपको मूवमेंट दिखाई देगा आपको। ये जो लेवल है ना, ये 43,800 का, ये प्रॉपर स्टॉप लॉसेस का एरिया है, ये प्रॉपर स्टॉप लॉसेस का एरिया है। कैसे आपको समझ में आएगा कि देखो मार्केट ने ये क्या तारीख है, 17 नवंबर से लेकर और आज तक इस लेवल को ब्रेक नहीं किया ऊपर। जब भी इसको ब्रेक करेगा market direct gap up अपनी होगा, कोई बात नहीं, रिटेस्ट पे हम लोग बाय कर लेंगे। लेकिन प्रॉपर ये सारे लेवल सेलर का है भाई, यहाँ से सबने सेल करके इसको नीचे की तरफ, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ रखने का कोशिश कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ऐसे कंडीशन में हमारा स्टॉप लॉसेस कहाँ पे है, इस लेवल पे। जब मार्केट यहाँ से मूव करेगा तो बहुत ही फास्ट मूव करने वाला है, ठीक है। तो ये सारे सिस्टम को समझना पड़ेगा। और बात रही कि अब यहाँ पर बायर का, तो बायर सबका स्टॉप लॉसेस यहाँ पर है, एक छोटा स्टॉप लॉसेस यहाँ इसका इस लेवल पर है जो यहाँ पे बाय करके गया होंगे सेकेंड हाफ में। तो ये सारे स्टॉप लॉसेज इसको हमें समझना पड़ेगा। जब भी मार्केट इस लेवल से इस तरीके से यहाँ पे रुकने के बाद गिरेगा तो यहाँ से एक मूव होता है, फिर यहाँ पे रुकने के बाद ये गिरेगा तो फिर यहाँ पर इसका ये मूवमेंट पकड़ में आएगा यहाँ पे। तो इस तरीके से मार्केट चलता है। तो मार्केट दोस्तों एसएल हंटिंग पे मूव करता है। जो भी आपके स्विंग्स दिखे, यू टर्न दिखे, पास का यू टर्न दिखे, आपके लेफ्ट हैंड के साइड जो भी up side and down side का यू टर्न दिखे, वो आपका स्टॉप लॉसेज एरिया है और आपको भी वहीं पर स्टॉप लॉसेज पुट करने होते हैं। बीच में कहीं पुट करोगे आपका स्टॉप लॉसेज हिट होगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छे तरीके से ये स्टॉप लॉसेज के बारे में मालूम पड़ा होगा। यदि आपको नॉलेजेबल वीडियो लगा है तो आपको वीडियो को लाइक जरूर करना है, सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।